नमस्कार, स्वागत है आपका वी Time News पर और आपके साथ मैं हूं पहली चौहान। बढ़ते हैं खबरों की ओर। ऑल इंडिया स्टूडेंट्स फेडरेशन का सत्ताईसवां स्थापना दिवस जिला एआईएसएफ के बैनर तले जीडी कॉलेज सभागार में धूमधाम से मनाया गया। संगठन के राज्याध्यक्ष अमीन हमजा के द्वारा झंडोत्तोलन कर इस कार्यक्रम की शुरुआत हुई। पूर्व सांसद शत्रुघ्न प्रसाद सिंह ने इस स्थापना समारोह का उद्घाटन किया। शत्रुघ्न प्रसाद सिंह ने अपने उद्घाटन संबोधन में कहा, एआईएसएफ देश का सबसे ऐतिहासिक और गौरवशाली छात्र संगठन है। स्थापना काल से ही एआईएसएफ देश की स्वतंत्रता के साथ जेंडर जस्टिस की लड़ाई भी लड़ता रहा है। शोषण विहीन समाज और समान शिक्षा प्रणाली के लिए आज भी यह संगठन संघर्ष के मैदान में सक्रिय है। वहीं जीडी कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर राम अवधेश कुमार और अंग्रेजी विभागाध्यक्ष प्रोफेसर कमलेश कुमार सिंह ने कहा, आज़ादी आंदोलन में एआईएसएफ का संघर्ष और कुर्बानी इतिहास में दर्ज है। आज भी कॉलेज कैंपस में छात्रों की मदद में इस छात्र संगठन से जुड़े छात्र बेहद ही सहयोगात्मक रवैया रखते हैं। उन्होंने एआईएसएफ सदस्यों को स्थापना दिवस की बधाई दी। राज्य अध्यक्ष अमीन हमजा ने कहा, हमारे संगठन का स्थापना का उद्देश्य ही देश की स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेना था। देश की आज़ादी के बाद संगठन छात्र हित, समाज हित और समानता की लड़ाई के लिए देश भर में फैलता चला गया।
बारह अगस्त, तेरह अगस्त 1936 में हमारा संगठन का स्थापना हुआ था और उस समय भी हम लोग ने अंग्रेजों से लड़ने का काम किया। आप पटना के अंदर देखिए सात शहीद स्मारक, उसमें चार शहीद मेरे ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन के साथी थे और तीन जो साथी थे वो समर्थक थे। निश्चित तौर पे जो सरकार अभी निकम्मी सरकार जो शिक्षा के नाम पर, रोजगार के नाम पर जो ढोल बजा रहे हैं, जो तिरंगा यात्रा जनता को मूर्ख बनाने के लिए तिरंगा यात्रा निकाल रहे हैं, ये सब सरकार की सोची समझी साजिश है। निश्चित तौर पे आने वाले दिनों में हमारा संगठन इस निकम्मी सरकार के खिलाफ आर पार लड़ने के लिए तैयार है कि आज हमने सेमिनार के माध्यम से शपथ लिए हैं कि आने वाले दिनों में जो शिक्षा के नाम पर एक लंबी फौज जो लंबी दलाल करने, दलाली करने का अड्डा बन बन चुका है और रोजगार के नाम पर जो सीधे सीधे तौर पे छात्र नौजवान को ठगने का काम कर रहा है, ये काफ़ी दुखद है। इस इस सेमिनार के माध्यम से, इस स्थापना दिवस के माध्यम से शपथ लिए हैं, आने वाले दिनों में ये सरकार क्या पोल पट्टी खोलूंगा। जब तक शिक्षा और रोजगार नहीं देता है तब तक हम लोग इनके खिलाफ आंदोलन आर पार करेंगे।
वी Time News के लिए बिहार बेगूसराय से नबी आलम की रिपोर्ट।